Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम बात करेंगे XRP Ripple के बारे में। अगर XRP Ripple के बारे में बात करें तो बात करने को बहुत कुछ है। अभी करंटली XRP Ripple का प्राइस 0.5039 हुआ पड़ा है। टेक्निकल एनालिसिस करेंगे long term and short term के लिए। तो यहाँ पर आपको एक देखने को मिल रहा है, एक दिन का जो चार्ट पैटर्न है तो यहाँ पे एक ट्रायंगल बन रहा है। जो ट्रायंगल बन रहा है ये एक कंफ्यूजन वाला ट्रायंगल है। यहाँ से इस पॉइंट से फाइव जीरो की सीरीज से ऊपर भी जा सकता है, नीचे भी जा सकता है। अगर आप यहाँ पे शॉर्ट लेते हो तो आपने रिस्क पे बहुत ही बेहतरीन तरीके से एक शॉर्ट ले सकते हो। बट यहाँ पे मुझे नहीं लगता कि फाइव जीरो का जो सीरीज है उसको नीचे, उसको ब्रेक करके नीचे बहुत नीचे तक आएगा। यहाँ पर बाइंग सेलिंग दोनों हो रहा है, बहुत ही बेहतरीन तरीके से हो रहा है। और यहाँ पे आप अगर एक हफ्ते पहले का देखोगे तो एक हफ्ते पहले फोर एट का सीरीज को इसने टच किया था। देखो फोर एट थ्री फोर का सीरीज इसने टच किया था। और अभी करेंटली इसका जो प्राइस है एक बहुत ही बेहतरीन तरीके से एक मूवमेंट ले रहा है। तो यहाँ पर अगर ये जो पॉइंट है आप देख सकते हो, फाइव वन का जो पॉइंट है, फाइव वन का जो पॉइंट है, इस पॉइंट को अगर यहाँ पर XRP Ripple क्रॉस करता है और क्रॉस करके अगर रहता है, कुछ घंटे रहता है, चार पाँच घंटे रहता है, तो उसी लेवल को अगर मेंटेन करके रखता है तो आप यहाँ पर एक लॉन्ग ले सकते हो। Five three five four five five की सीरीज तक भी जा सकता है ये कॉइन। ये बहुत ऊपर तक जा सकता है। ये जो फाइव फाइव एट फोर दिखा रहा है, दिख रहा है, एक दिन का जो कैंडल निकाल के रखा हूँ, तो यहाँ पे फाइव फोर एट जीरो का जो सीरीज है वहाँ भी आप देख सकते हो। तो यहाँ पर वहाँ तक इसका प्राइस जा सकता है। अगर इसका प्राइस फिफ्टी वन की सीरीज़ में आ गया, फाइव वन की सीरीज़ में अगर आ गया और कुछ घंटे रुका। और लॉन्ग टर्म की अगर बात करें, ये XRP Ripple three hundred dollar तक ये जा सकता है। थ्री हंड्रेड डॉलर बहुत मैक्सिमम प्राइस है ये, बट हाँ थ्री हंड्रेड डॉलर तक ये जा सकता है आने वाले साल में। तो यहाँ पर बहुत ही एक्सपोनेंशियल ग्रोथ होने वाला है Ripple के अंदर। इस कॉइन को मिस मत करना। बहुत दिनों से ये कॉइन स्ट्रगल कर रहा था और अब भी करंटली इस कॉइन के अंदर बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ निकल के आ रहा है। और जैसे जैसे crypto market ग्रो करेगा और XRP Ripple बहुत ऊपर तक जाएगा। यहाँ पे इथेरियम का जो मार्केट कैप है XRP Ripple यहाँ पे ले सकता है। बहुत हाईली पॉसिबल है कि XRP Ripple यहाँ पे इथेरियम को भी क्रॉस करके ऊपर जाएगा। थ्री हंड्रेड डॉलर एक साल के अंदर हो सकता है, है ना। बुल रन में तो आप देखोगे ही, मुझे जहाँ तक लग रहा है इस कॉइन में तो बहुत ह्यूज पोटेंशियल है। अगर शॉर्ट टर्म की बात करें वही है, है ना। तो यहाँ पे एक घंटे का चार्ट हम अगर देखें, एक घंटे का चार्ट भी आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पर एक पैटर्न जो बन रहा है, यहाँ पे ये जो पॉइंट है, यहाँ पे फोर नाइन एट थ्री यानी कि फाइव जीरो, यहाँ पे ये देखो फाइव जीरो और यहाँ पे देखो ये फाइव जीरो। तो यहाँ पे ऊपर जाने का पॉसिबिलिटी ज़्यादा दिखाई दे रहा है, नीचे जाने का भी है पॉसिबिलिटी, ऐसा नहीं है कि नहीं है, बट नीचे अगर जाएगा तो अगर फोर एट की सीरीज़ को ये होल्ड करता है तो ये और भी थोड़ा नीचे आ सकता है, फोर सिक्स के सीरीज़ में आ सकता है। बट अगर ये फाइव वन के सीरीज़ को ये रखता है, होल्ड करके रखता है कुछ टाइम तक, तो ये ऊपर जा सकता है ना। फाइव एट की सीरीज़ को भी क्रॉस करता है, सिक्स को भी ये क्रॉस कर सकता है। बहुत ह्यूज पोटेंशियल इस कॉइन के अंदर, इस कॉइन के अंदर अगर इन्वेस्ट कर रहे हो बहुत ही मैक्सिमम आपको प्रॉफिट मिल सकता है। तो यहाँ पर एक बात ध्यान रखना, मैं कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं हूँ, मैं जहाँ पर खुद हूँ जैसे मैं करता हूँ उसी तरीके से आपको बताता हूँ। तो ठीक है, फिर से मिलते हैं किसी एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय, सी यू अगेन, टाटा।